पर्फेक्ट अगर आपको इसी की पूरी जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए आधार कार्ड में नाम चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको अपना एक गजट बनवाना होगा जो की एक कानूनी दस्तावेज है गजट बनवाने के लिए आपको इन तीन दस्तावेजों को बनवाना होगा पहला एफिडेविट बनवाना एफिडेविट बनवाने के लिए आप किसी वकील से संपर्क कर सकते हैं एफिडेविट में आपको अपना नाम, अपने माता-पिता का नाम नाम बदलने का कारण लिखवाना होगा. दूसरा, समाचार पत्र में प्रकाशन भेजना. समाचार पत्र में प्रकाशन भेजने के लिए आपको अपने स्टेट के भाशा और अंग्रेजी दोनों भाशा के समाचार पत्र में नाम बदलने की पूरी जानकारी लिखकर प्रकाशन भेज देना है तीसरा, CD बनवाना, जिसके लिए आपको अपने किसी डिवाइस के अंदर Microsoft की Word एप्लिकेशन को ओपन करना है और उसमें नाम बदलने की सारी जानकारी लिखकर उस फाइल को बर्न कर देना है, इस तरह से आपका CD बन जाएगा जब तीनों दस्तावेज बन जाएंगे, उसके बाद इन्हीं तीनों दस्तावेजों को Gazette Office जो दिल्ली में स्थित है, वहां ले जाकर जमा कर गजट के लिए अपलाई कर देना है, फिर 30 से 40 दिन के अंदर आपका Gazette Government की वेब साइट पर अपडेट कर दिया जाएगा, जहां स आप अपना Gazette डाउनलोड कर सकते हैं, फिर आपको अपना Gazette साथ में पुराना आधार कार्ड लेना है, और किसी नजदी की आधार कार्ड सेंटर में जाकर अपने आधार कार्ड में नाम चेंज करवा लेना है, हमें उम्मीद है कि इस वीडियो में बताई गई जानकारी आ अपकी है!